वेल्कम बैक तो दे चैनल आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं गिटार इंट्रो तो दे सॉंग कभी जो बादल बरसे ये इंट्रो बहुत ही इंट्रेसटिंग है और बहुत ही अच्छा है आपको प्रैक्टिस करने के लिए क्योंकि इसके अंदर हैमर-on and pull-off टेकनीक है then sliding टेकनीक है और एक जगा पे एक chromatic line भी है जो सुनने में बहुत ही अच्छी लगती है तो इस lesson को मैं फटाफट breakdown कर देता हूँ आपके लिए एकदम slowly detail में ताकि आप इसको आसानी से play कर पाएं अगर आपको मेरे lessons पसंद आ रहे हैं तो please इस channel को subscribe कीजिए और bell icon पे click करके notifications on कर दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो आप वो lesson देख पाएं अगर आप कोई specific lesson request करना चाहते हैं कोई गाना आप सीखना चाहते हैं तो आप comments के द्वारा मुझे बता सकते हैं और मैं उस गाने को cover करने की कोशिश करूंगा आप मुझे Instagram पे भी follow कर सकते हैं मैं Instagram पे regularly short content बनाता रहता हूँ जो शायद आपको interesting लगे और आप उससे inspire होकर कुछ वैसा ही content बनाएं so make sure you follow me on Instagram इसका जो first phrase है उस first phrase में आपको एक slide प्ले करना है 3rd fret से 5th fret तक and फिर से 5th fret को प्ले करना है then moving on to the second string 3rd fret इसके बाद एक hammer on and pull off उसके बाद pull off from the 5th to the 3rd fret उसके बाद आपको एक slide प्ले करना है 5th fret से 3rd fret तक और उसी वक्त मतब slide प्ले करते हैं वक्त ही आपको अपना first finger यहां first fret पर रख देना है ताकि आप जब यहां पहुचेंगे तब आप यहां से pull off कर पाए so ऐसे यह sound करेगा उके उसके बाद play करना है 1st and 3rd fret और उसके बाद यह एक ending line तो यहां पर यह chromatic line है 1st, 2nd and 3rd fret ओके इसकेंड फ्रेज एक्जाक्ली सिमिलर है बस यहां पर आपको एक slide प्ले करने है 3rd fret से 5th fret and then back to 3rd fret and बाद में ending line फिर से same and जो 3rd phrase है वो exactly same है 2nd phrase की तरह पूरा एक slow lesson कुछ इस तरह के से है क्च़ करने है